इस वीडियो में करेंगे हम कक्षा 9वीं का प्रश्नावली 13.2 से प्रश्न नंबर 8। इसमें कहा गया है गर्म पानी द्वारा गर्म रखने वाले एक संयंत्र में 28 मीटर लंबाई और 5 सेंटीमीटर व्यास वाला एक बेलनाकार पाइप है। इस संयंत्र में गर्मी देने वाला पाइप कुल कितना पृष्ठ है? तो देखिए यहाँ पे आपको एक पाइप दिया गया है जिसकी लंबाई यानी कि h बराबर में है 28 मीटर और इसका व्यास यानी यहाँ से लेके यहाँ तक वो है 5 सेंटीमीटर। तो इसमें कितना पृष्ठ क्षेत्रफल है इस पाइप का, वही निकालना है आपको इस क्वेश्चन में। तो आप सबसे पहले इसमें लिखोगे बेलनाकार पाइप का लंबाई। तो इसका हल शुरू करते हैं। बेलनाकार पाइप का लंबाई यानी कि h बराबर में आ जाएगा 28 मीटर। ऐसे लिखेंगे बेलनाकार पाइप का व्यास। तो व्यास जो है 5 सेंटीमीटर है। तो इसकी त्रिज्या, त्रिज्या यानी कि r कितना हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा, फाइव बाई टू हो जाएगा। तो फाइव बाई टू और टू से इसको डिवाइड करें तो यहाँ पे आ जाएगा 2.5 सेंटीमीटर। तो अब हम इसको मीटर में चेंज कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे जो पाइप का लंबाई है वो मीटर में है, तो इसको भी हम मीटर में चेंज कर लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे 2.5 है तो इसको मीटर में चेंज करने के लिए हमें 100 से डिवाइड करना पड़ेगा और एक यहाँ पॉइंट है एक डिजिट के बाद, तो ये पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ आ जाएगा 3 जीरो। तो यहाँ पे हो जाएगा 25 ऊपर और नीचे आ जाएगा 1000। अब यानी 3 डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा यहाँ पे, तो इसके आगे एक जीरो लगा देते हैं, 1 2 3, तो ये 3 डिजिट हो गए, यानी यहाँ पे पॉइंट आएगा। तो इसका आ जाएगा 0.025 मीटर। तो ये आ गया इसका मीटर में त्रिज्या। तो इसके बाद हम लिखेंगे पाइप का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर में टू पाई आर एच।
देखिए तो यहाँ पे मैंने लिख दिया पाइप का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर में टू पाई आर एच। तो यहाँ पे टू इंटू पाई की जगह आ जाएगा बाईस बटा सात गुना में आर की जगह आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू फाइव। अब पॉइंट हटाएंगे तो दोबारा इसमें नीचे तीन जीरो आ जाएगा और गुना में एच यानी कि अट्ठाईस। देखिए सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बाईस दूनी चौवालीस और गुना में पच्चीस चौका सौ, तो पच्चीस चौका सौ हो गया और डिवाइड में एक हज़ार। तो देखिए यहाँ पे सौ जो है गुना में है तो ये कट जाएगा नीचे से, तो ये दो जीरो इसका कट जाएगा और इसका भी दो जीरो कट जाएगा। तो यहाँ बचेगा हमारे पास चौवालीस बटा में दस, यानी कि यहाँ एक जीरो है तो यहाँ पे एक डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 4.4 मीटर स्क्वायर। तो ये है इस पाइप का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। तो यही इसका आंसर है।